नमो नमः प्रिय छात्राः, अद्य वयं बकस्य प्रतीकारः इत्यस्य पाठस्य तृतीय चतुर्थ प्रश्नयोः उत्तराणि ज्ञास्यामः। बच्चों, आज हम बकस्य प्रतीकारः अर्थात बगुले का बदला इस पाठ के तीसरे और चौथे प्रश्नों के उत्तर जानेंगे। तीसरा प्रश्न है, अधोलिखितानां प्रश्नानाम् उत्तरं लिखत, अर्थात नीचे लिखे हुए प्रश्नों के उत्तर लिखो। अधः माने नीचे और संधि के शब्द बन गया अधोलिखितानाम। अधः प्लस लिखितानाम अधोलिखितानाम। अधोलिखितानाम प्रश्नानाम में षष्ठी विभक्ति का बहुवचन है। लिखत, लिख धातु है, लोट लकार आज्ञा देने के लिए मध्यम पुरुष बहुवचन। शृगालस्य मित्रम कः आसीत्। अब बच्चों, एक चीज आपने ध्यान देनी है, जब प्रश्न में लिखा होगा कि एक पदेन उत्तरम लिखत, तब आप एक शब्द में उत्तर लिखेंगे, किंतु जब ऐसा नहीं लिखा होगा, एक पदेन उत्तरम लिखत ऐसा नहीं लिखा होगा, तो आपको पूरे वाक्य में ही उत्तर देना है। तो यहाँ पर पूर्ण वाक्य में उत्तर होगा शृगालस्य मित्रम बकः आसीत्, अर्थात सियार का मित्र बगुला था। ये पूर्ण वाक्य में उत्तर लिखना बहुत आसान होता है, केवल आपको प्रश्नवाचक शब्द के स्थान पर उत्तर लिखना है, बाकी पूरा वाक्य वैसा ही लिखना है। तो यहाँ पर हम केवल कह के स्थान पर बकह लिखेंगे। सियार का मित्र कौन था? बगुला। तो शृगालस्य मित्रम बकः आसीत्, ऐसे लिखेंगे। ख, स्थालितः कः भोजनम न अखादत, थाली से किसने भोजन नहीं खाया। अखादत में खाद धातु है, खाद माने होता है खाना, लंग लकार प्रथम पुरुष एक वचन। स्थालितः में प्रत्यय है, थाली से तल प्रत्यय है, तह बनता है, तह प्रयोग होता है इसका शब्द के साथ। और जैसे आपको बताया था विद्यालय से विद्यालयतः, वैसे थाली से स्थालितः। तो थाली से किसने भोजन नहीं खाया, आप लिखेंगे यहाँ पर कह के स्थान पर बक, थाली से बगुले ने भोजन नहीं खाया।
बकः शृगालाय भोजने किम् अयच्छत्? बगुले ने सियार को भोजन में क्या दिया? अयच्छत, यच्छ धातु है, यच्छ माने होता है देना, लंग लकार प्रथम पुरुष एक वचन, दिया। किम अयच्छत, क्या दिया। शृगालाय चतुर्थी विभक्ति का रूप है, जैसे बालकाय। तो देने के अर्थ में हमेशा जब किसी को कोई चीज़ हमेशा के लिए दी जाती है तो देने के अर्थ में चतुर्थी विभक्ति का प्रयोग होता है, तो इसीलिए शृगालाय हो जाएगा। भोजने सप्तमी विभक्ति एक वचन। शृगालस्य स्वभाव, अच्छा बच्चों यहाँ पर आप उत्तर लिखेंगे, बकः शृगालाय भोजने क्षीरोदनम अयच्छत। किम की जगह क्या लिखेंगे? क्षीरोदनम। क्षीरोदनम माने खीर। बगुले ने सियार को खीर दी, भोजन में खीर दी। अगला, शृगालस्य स्वभाव कीदृशः भवति? सियार का स्वभाव कैसा होता है? भवति भूधातु लट लकार प्रथम पुरुष एक वचन। शृगालस्य षष्ठी विभक्ति का एक वचन, सियार का, का के की के लिए हमेशा षष्ठी विभक्ति का प्रयोग होता है, जैसे बालकस्य। स्वभाव, स्वभाव शब्द भी पुल्लिंग शब्द है, इसलिए उसके साथ आया कीदृश। तो सियार का स्वभाव कैसा होता है? कुटिल। शृगालस्य स्वभाव कुटिल भवति। केवल कीदृश के स्थान पर आप लिखेंगे कुटिल। कुटिल आपको बताया था, जिसकी कथनी और करनी में अंतर होता है उसे कुटिल स्वभाव वाला कहते हैं, क्योंकि बगुले ने, बगुले को सियार ने खीर खाने के लिए बुलाया था, किंतु वो स्वयं ही सारी खीर खा गया। अगला प्रश्न है, पाठात् पदानि चित्वा अधोलिखितानां विलोम पदानि लिखत। अर्थात पाठात पाठ से पदानि चित्वा शब्द चुनकर, पदानि माने शब्द, शब्द चुनकर अधोलिखितानां नीचे लिखे हुए शब्दों के विलोम पदानि विलोम शब्द अर्थात विपरीत अर्थ वाले शब्द लिखत लिखो, विपरीतार्थक शब्द लिखो। विपरीत माने उल्टा।
पाठात में पंचमी विभक्ति एक वचन। पदानी अका, पद आकारांत नपुंसकलिंग शब्द है और ये प्रथमा विभक्ति और द्वितीय विभक्ति का बहुवचन है। तो यहाँ पर द्वितीय विभक्ति का बहुवचन है, जैसे पुष्पम पुष्पे पुष्पाणि। तो पाठ से पदों को, शब्दों को चुनकर नीचे लिखे हुए शब्दों के यहाँ पर षष्ठी विभक्ति का बहुवचन है। विलोम पदानि लिखत, विलोम शब्द लिखो, लिखत, लिख धातु, लिख माने लिखना, लोट लकार, मध्यम पुरुष, बहुवचन। आज्ञा देने के अर्थ में लोट लकार का प्रयोग होता है। यथा शत्रु मित्रम, शत्रु का विलोम शब्द है मित्रम। सुखदम दुखदम, सुखदम दुखदम, शत्रुता मित्रता, अप्रसन्न प्रसन्न, दुर्व्यवहार सद्व्यवहार। दुर्व्यवहार माने बुरा व्यवहार, सद्व्यवहार माने अच्छा व्यवहार। सायं प्रातः, असमर्थ समर्थ। तो बच्चों, इन दोनों प्रश्नों के उत्तर आप वीडियो और वर्ड फाइल भी आपको भेजी गई है, उसके माध्यम से समझते हुए अपनी उत्तर पुस्तिका में लिखेंगे। धन्यवाद।